जय माता दी बंधु, आज हम जानते हैं कि नवरात्रों में कलश स्थापना कैसे करें। कलश में ऐसा क्या चीज़ डालें जो हमारे नवरात्रि सफल हो जाएं और हमारी कलश स्थापना फलदायी हो। तो हम जानते हैं, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करके ऑल सेलेक्ट करें ताकि आपके पास हमारी आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। अब हम जानते हैं कलश स्थापना का तरीका। कलश में संपूर्ण नदियों का वास होता है। जहाँ कलश पर धागा बांधा जाता है वहाँ भगवान शिव रुद्र का वास होता है। कलश के मुख में विष्णु भगवान का भाग होता है। कलश की निचली सतह पर ब्रह्मा जी का भाग होता है। कलश की उत्पत्ति समुद्र से हुई है, इसलिए कलश की स्थापना करने से घर से कले कलेश दूर रहते हैं और घर में सुख शांति का आवास होता है और घर में मंगलकारी कार्यक्रम चलते रहते हैं। कलश स्थापना से हमारी पूजा पाठ फलदायी होती है क्योंकि सारे देवी देवता कलश में निवास करते हैं। कलश हमेशा अपने सीधे हाथ की तरफ रखा जाता है और माता के बाएं हाथ की तरफ रखा जाता है। जो हमारा सीधा हाथ होगा माँ भगवती का वो बायां हाथ होगा, उधर कलश की स्थापना होती है। सबसे पहले चौकी पर चावल रखें, उसके ऊपर मट्टी का बड़ा सा पात्र रखें जिसमें आप जौ बो सकें। फिर उसमें रात के भीगे जौ मिलाएं और मट्टी मिला के उन्हें अच्छे से मिला लें। फिर उसके बीच में थोड़ी सी जगह बनाकर एक कलश, या वो मिट्टी का हो, स्टील का, तांबे का, कैसा भी कलश जैसा भी यहाँ पे उपलब्ध हो, उस कलश पे गलावा बांधें, कलश पे स्वास्तिक बनाएं। कलश में पहले थोड़ा सा गंगा जल भर लें, फिर बाकी जल भर के कलश को ऊपर तक भर दें। फिर कलश में लौंग, सुपारी, हल्दी की एक गांठ, एक सिक्का और उसमें पांच पत्ते लगाने हैं आम के और थोड़ा सा कपूर डालना है। फिर कलश के ऊपर एक प्लेट या कोई भी कटोरी से कलश को कवर कर दें। उसमें पांच पल्लव भी लगे होने चाहिए। उसके ऊपर एक नारियल को लाल कपड़े से लपेट कर या कलावे से या चुनरी से लपेट कर कलश को रखें। ऐसे ही कलश की स्थापना होती है और रोज़ उस कलश में थोड़ा थोड़ा सा जल डाल दें। बंधुओं, आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो उसको आगे शेयर ज़रूर कीजिएगा और हमारे चैनल को लाइक कीजिएगा। कमेंट्स में जय माता की लिखना ना भूलें।